गुड मॉर्निंग बच्चों। स्तूर्णा देवी शिवपूजन राय बालिका शिक्षण संस्थान Sisotar में कक्षा छः में विषय गणित पढ़ाने जा रही हूँ। गणित पढ़ाते समय मैं अध्याय शुरू करने से पहले थोड़ा बहुत आपको सामान्य जानकारी दे रही हूँ। तो आइए हम जानते हैं संख्या क्या होती है या संख्या किसे कहते हैं। संख्या वे गणितीय वस्तुएँ हैं जिनका उपयोग मापने गिनने के लिए किया जाता है। मापने गिनने के अर्थ हुआ, हम मापते हैं कोई वस्तु को, मान लीजिए तेल हुआ, उसको हम किसी आ, आपका जो आपका लीटर या होगा जिससे हम मापते हैं तो गिनते हैं ना, एक लीटर, दो लीटर या जो भी। गिनने का हुआ, जैसे पैसा दे दिया आपको तो पैसा आप गिनते हैं एक रुपये, दो रुपये या जितना भी आप गिनते हैं, ये सब संख्याएँ उसमें गिनने के काम आती है। तो अब हम पढ़ते हैं संख्याओं के प्रकार। संख्याओं के प्रकार में पहले आपका है प्राकृतिक संख्याएँ। गणना करते समय प्रयोग में आने वाली सभी संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ कहलाती है। गणना करते समय प्रयोग में आने वाली सभी संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ कहलाती है, परंतु इसमें शून्य शामिल नहीं होता है। सामान्य भाषा में आप लोग बोल सकते हैं कि गणना करने वाली सभी संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं। जैसे वन, टू, थ्री, ऐसे डैश डैश अनंत, ये चिन्ह आपका है अनंत। अनंत का अर्थ हुआ कि इसका कोई अंत नहीं होगा, ये संख्या आगे बढ़ती ही जाएगी, आगे आपका बहुत ही आगे बढ़ता जाएगा। ठीक इसी तरह आपको अब आगे पढ़ना है, ये आपका पूर्ण संख्या है। पूर्ण संख्या में आपका हो जाएगा प्राकृतिक संख्याओं के साथ शून्य को भी सम्मिलित कर लिया जाए तो ऐसी संख्याओं को समूह पूर्ण संख्याओं का समूह कहलाता है। मतलब जो प्राकृतिक संख्या आपका है उसके साथ साथ अगर शून्य भी सम्मिलित हो जाए उसमें तो आपका हो जाएगा पूर्ण संख्या। जैसे वा zero one two three dash dash करके, ये भी अनंत का चिन्ह है, अनंत तक मतलब इसमें भी अनंत जाएगा, इसमें कोई नहीं है, ये संख्या इसका कभी अंत नहीं होगा, ये आगे चलता ही जाएगा। अब आगे आपको पढ़ना है पूर्णांक। गणना करने वाली वे सभी प्राकृतिक संख्याएं जिसमें ऋणात्मक संख्याएं तथा शून्य सम्मिलित हो पूर्णांक कहलाती है। गणना करने वाली वे सभी प्राकृतिक संख्याएं जिसमें ऋणात्मक संख्याएं तथा शून्य सम्मिलित हो।
इसका कहने का अर्थ है कि प्राकृतिक संख्याओं के साथ साथ इसमें ऋणात्मक संख्याएं भी और शून्य भी शामिल हो, ऐसी संख्याएं पूर्णांक कहलाती है। जैसे देखिए इधर भी अनंत का चिन्ह है, dash dash minus one minus two minus three dash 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 अनंत, बीच में शून्य और शून्य आपका यहाँ वन टू थ्री फिर डैश डैश करके यहाँ पे अनंत। अब आपका है सम संख्या। ऐसी संख्याएं जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए सम संख्याएं कहलाती है। मतलब ऐसी संख्या जो दो से पूर्णतः विभाजित हो जाए, जैसे दो चार छः आठ डैश डैश करके अनंत, सब में अनंत आएगा, मतलब इस संख्याओं का कोई अंत नहीं है, ये सारी संख्या वैसे ही अनंत तक जाएगी। अब आपका आ गया विषम संख्या है। विषम संख्या ऐसी संख्या है जो दो से पूर्णतः विभाजित न हो, विषम संख्याएं कहलाती है। ऐसी संख्या है जो दो से पूर्णतः विभाजित न हो, विषम संख्याएं कहलाती है। जैसे तीन पाँच सात नौ ग्यारह आदि। ऐसी संख्या है जो ये दो से कभी कटेगी नहीं, वो विषम संख्याएं हो जाएंगी। ये आपका इतना हो गया। अब आगे ये आगे आपका है भाज्य संख्याएं। वे सभी संख्याएं, वो सभी प्राकृतिक संख्याएं जो दो अथवा दो से अधिक संख्याओं से विभाजित हो भाज्य संख्याएं कहलाती है। वे सभी प्राकृतिक संख्याएं जो दो अथवा दो से अधिक संख्याओं से विभाजित हो भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। जैसे देखिए चार छः नौ दस बारह, इसमें है चार जो आपका है दो से भी विभाजित होगा और चार से भी। आपका नौ है तीन से विभाजित होगा और नौ से भी। आपका बारह है, बारह आपका देखिए किससे विभाजित होगा, दो से होगा, तीन से होगा, चार से होगा, छः से होगा। ऐसी मतलब एक से अधिक बार जो विभाजित हो वो आपकी भाज्य संख्या कहलाती है। आगे आपका है अभाज्य संख्याएं। अभाज्य वे सभी संख्याएं, वे सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्या जो वन तथा स्वयं से विभाजित हो अभाज्य संख्याएं कहलाती है। वे सभी प्राकृतिक संख्याएं जो वन तथा स्वयं से विभाजित हो अभाज्य संख्याएं कहलाती है। जैसे टू है, दो से ही विभाजित होगा, कोई और संख्या से विभाजित नहीं होगा। थ्री थ्री से होगा, कोई और संख्या से नहीं होगा। ये सब संख्याएं जो एक से विभाजित होंगी और स्वयं से, मतलब पाँच है एक से विभाजित होगा, पाँच से विभाजित होगा, कोई और संख्या इसको नहीं कटा सकती। तो ये आपकी अभाज्य संख्याएं हो गई। आगे आपका है परिमेय संख्याएं।
वे सभी संख्याएँ जिन्हें p बटा क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सके परिमेय संख्याएँ कहलाती है, जहाँ p व q पूर्णांक है तथा q not equal शून्य। Not equal शून्य का मतलब है q के स्थान पर शून्य नहीं होना चाहिए। अगर q के स्थान पर शून्य आता है तो हमारा परिमेय संख्या नहीं होगा। देखिए जैसे दिया गया है दो भी परिमेय संख्या है, क्योंकि हम दो बटा एक लिख सकते हैं तो ये परिमेय संख्या बन जाएगा। तीन बटा पाँच ये आपका परिमेय संख्या है, चार बटा सात आपका जो देख रहे हैं परिमेय संख्या, क्योंकि ये सब पी बटा क्यू के रूप में है। माइनस थ्री बटा एट भी परिमेय संख्या है। यहाँ पे देखिए अगर हम क्यू के स्थान पर पी बटा क्यू हो गया, अगर हमारा क्यू के स्थान पर मान लीजिए छः बटा शून्य है तो ये हमारा परिमेय संख्या नहीं होगा, और यही शून्य बटा छः है तो ये हमारा परिमेय संख्या होगा। ठीक है, तो यहाँ याद रखिएगा कि जहाँ भी क्यू के स्थान पर शून्य होगा परिमेय संख्या नहीं होगा। अब आगे आपकी संख्या है उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्याएं। किसी भी प्राकृतिक संख्या से ठीक अगली प्राकृतिक संख्या उसकी उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या कहलाती है। किसी भी प्राकृतिक संख्या को आगे आगे जो आने वाली संख्या है वो आपकी उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या कहलाती है। इसे प्रतिवर्ती संख्या भी कहते हैं। जैसे सात की अनुवर्ती सात प्लस वन अर्थात आठ होगा। कोई भी संख्या ले लीजिए, जैसे आपका बारह है, बारह में एक जोड़ देंगे तो तेरह, ये आपका एक अनुवर्ती संख्या बन जाएगा। आगे आपका है पूर्ववर्ती संख्या है। किसी भी प्राकृतिक संख्या से ठीक पहली प्राकृतिक संख्या उसकी पूर्ववर्ती संख्या कहलाती है। किसी भी प्राकृतिक संख्या से ठीक पहले, मतलब किसी भी प्राकृतिक संख्या से ठीक पहले आने वाली संख्या उसकी पूर्ववर्ती संख्या कहलाती है। जैसे पाँच की पूर्ववर्ती पाँच माइनस वन अर्थात चार होगी। कोई भी संख्या ले लीजिए, जैसे पंद्रह है, इसकी पूर्ववर्ती हो जाएगी पंद्रह में से एक घटा दीजिए चौदह। ठीक, सब में यही होगा। पूर्ववर्ती संख्या में एक घटा देते हैं, अनुवर्ती संख्या में एक जोड़ देते हैं। बस आज के लिए इतना ये वीडियो है। अगला आपका वीडियो जो होगा, अगले वीडियो में आपको अभ्यास पढ़ाया जाएगा।